बच्चों, सबसे पहले ये सम स्टार्ट करने से पहले हमें एक पॉइंट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। वो समझना है कि perimeter meter of square is equal to perimeter मतलब ये ये स्क्वायर है उसकी चार साइड तो हमारा होगा फोर इंटू साइड, मतलब एस लिख सकते हो। बाद में लिखेंगे area of square is equal to side square. इतना हमें क्लियर होना है। जैसे ही ये पॉइंट क्लियर होता है, अभी हम मेन पॉइंट पे चलते हैं। सब में इंफॉर्मेशन कुछ इस तरह है। Sum of the sum of the area of two square 468 metre square. If यहाँ से एक खत्म हुआ, if the difference of their perimeter is 24, formulate the quadratic equation. हमारे पास कौन सी इंफॉर्मेशन है? तो आप बोलोगे सर पेरीमीटर है और टू स्क्वायर के बारे में बोला है, दो स्क्वायर है उसका टोटल किया हुआ है, उसका एरिया का टोटल है। और दूसरा हमारे पास क्या है कि हमारे पास पेरीमीटर है, लेकिन एक में से दूसरा माइनस किया, मतलब एक स्क्वायर में से दूसरे स्क्वायर को माइनस करने के बाद जो पेरीमीटर बचती है, डिफरेंस आता है, वो पेरीमीटर का डिफरेंस 24। सबसे पहले स्टार्टिंग कहाँ से करना है वो पहले समझते हैं। पहले लिखना शुरू करते हैं। Let the let side of a square one, square one is equal to x metre. तो हम पेरीमीटर बोल सकते हैं, perimeter of square one is equal to four x. यहां तक समझ में आया? हमने खाली सिंपल साइड का लिया, side of square one is equal to side कितनी होगी एक साइड की एक्स है, तो चार साइड पेरीमीटर कितनी होगी फोर एक्स होगी। अभी सब में दिया, दिया गया है कि, तो हम लिखते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो हमारे में क्या दिया गया है, तो आप बोलोगे सर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें दिया गया है difference of perimeter of square is 24। यहाँ पे लिखा है कि difference of a perimeter is 24। तो जैसे ही ये होता है तो हम आगे चल जा सकते हैं, तो हम लिख सकते हैं perimeter of Perimeter of square one minus twenty four. हमें क्या बोला गया है कि perimeter of square one minus perimeter of square two is equal to twenty four. तो हम बोल सकते हैं कि सर हमें तो पता है इसका साइड कितनी है पेरीमीटर का स्क्वायर का वन का पेरीमीटर कितना है हमें पता है। फिर से एक बार तो सम में हमें जो लिख बोला गया है वो हमने लिखा perimeter of a square one minus perimeter of square two is equal to twenty four. जो यहाँ पे सम ने सम में सीधा बोला गया था वो हमने लिखा। अभी हम इससे आगे चलते हैं तो उसके अकॉर्डिंगली हम चलते हैं। पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर वन हमें पता है कितना है पेरीमीटर, फोर एक्स है। आप लिख सकते हो कि सर इतना तो हमें पता है, perimeter of square two is equal to twenty four. तो आप बोलोगे सर ये भी हमें पता चल गया। अभी हम फोर एक्स को वहाँ लिखते हैं तो वहाँ लिखेंगे तो क्या आएगा, four x minus twenty four is equal to perimeter of S two. थोड़ा शॉर्ट में लिखते हैं तो पॉइंट वीडियो लंबी ना बने। तो सबसे पहले हम इतना तो आप समझ ही गए। बाद में हम ऐसा लिख सकते हैं four x minus twenty four is equal to perimeter of square two, तो उसकी जगह हम लिख देंगे four into side of S two, S two मतलब स्क्वायर टू का जो भी साइड होगा। आपने बोला हाँ सर लिख सकते हैं। अब शांति से देखना, यहाँ से कुछ कॉमन निकाल सकते हैं ये दोनों में से, तो आपने बोला हाँ सर निकाल सकते हैं, एक्स माइनस सिक्स लिख सकते हो आप क्योंकि फोर कॉमन निकाल दिया, और ये जो फोर है वो डिवीजन में जाएगा तो यहाँ लिख सकते हैं साइड ऑफ स्क्वायर टू, ये फोर और ये फोर कट हो गया तो x minus six is equal to side of square two. ये जैसे हमारे पास आता है उसके बाद हम कोई भी पॉइंट कर सकते हैं, हमारे लिए बहुत इजी हो जाएगा। तो हम इन शॉर्ट लिख सकते हैं, इसके बाद हम लिख सकते हैं side of S one is equal to square one is equal to x and side of square two is equal to x minus six, x minus six. जैसे ये होता है उसके बाद हम पहले वो पहले कंडीशन चेक कर लेते हैं। अभी हमारे सम में दिया हुआ है sum of the area of two square is 468, तो हमारे पास सम दिया हुआ है दो स्क्वायर का, तो हम कर सकते हैं, अभी लिख सकते हैं। तो पहले लिखने का शुरू करेंगे। अब लिखेंगे sum of the area of square 468 metre square. तो अभी हम लिखना शुरू करते हैं, एस वन का एरिया प्लस एस टू का एरिया is equal to 468। तो एस वन का एरिया का फॉर्मूला हमें पता है side square साइड स्क्वायर एस टू का 468 मीटर। इसके बाद आप वैल्यू पुट करोगे, हमें पता है कि साइड वन एस वन का है एक्स स्क्वायर और यहाँ पे होगा x minus six whole square is equal to four sixty eight. आप बोलोगे सर ये तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये आपको पता है a minus b whole square is equal to a square minus two a b plus b square. तो आप बोलोगे सर यहाँ लिखो x square plus twelve x plus thirty six is equal to four sixty eight. जैसे ये होता है उसके बाद हम आगे जा सकते हैं, यहाँ लिखेंगे एक्स स्क्वायर की जगह दो एक्स स्क्वायर मतलब two x square minus twelve x plus thirty six minus four sixty eight is equal to zero. तो आप बोलोगे सर अभी क्या आएगा final answer, two x square minus two x और आंसर आएगा four thirty two is equal to zero.
तो अभी स्टार्ट करते हैं हम इसके फैक्टर निकालना।
हमें सब में क्या
फैक्टर निकालने के लिए सबसे पहले हम फैक्टराइजेशन मेथड में लिखते हैं। तो टू वन सिक्स के फैक्टर निकाल, तो आप बोलोगे सर यहाँ पे लिखो सबसे पहले टू से डिवाइड करो, टू से करोगे तो one zero eight, one zero eight से डिवाइड करोगे तो आप फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर को टू से करोगे तो twenty seven, eighteen x minus twelve x minus two one six. तो आप बोलोगे सर यहाँ एक्स लिखो, यहाँ एक्स प्लस एटीन।